Brought to you by 5paisa.com. Investing made easy and rewarding. Download the app now.
नमस्कार, आप देख रहे हैं BIZTAK, मैं हूं रजत देवगन। आज जब बाजार शुरू होने वाला था तो बहुत टेंशन देखने को मिली। एक तो प्रीवियस सेशन अमेरिका में बेहद खराब गया था, अमेरिकन मार्केट्स में बिकवाली देखने को मिली थी, नैस्डैक तीन परसेंट लुढ़का था, तमाम आईटी stocks ढेर हो गए थे। तो आज उम्मीद तो ये थी कि हो सकता है कि कमजोर ओपनिंग देखने को मिले। ऊपर से जले पर नमक छिड़क दिया एशियन मार्केट्स की ओपनिंग ने। आप देख रहे हैं BIZTAK पे हमारी रिपोर्ट, लेकिन एक स्पेशल ऑफर के बारे में आपको बता दें, वो है 5paisa की ओर से। डाउनलोड कीजिए 5paisa app, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया है। टाइप कीजिए coupon code L T one fifty और पाएं एक्साइटिंग ऑफर्स। 5paisa के जरिए आप किसी भी इक्विटीज, Mutual Funds और आईपीओ में इन्वेस्ट कर सकते हैं, वो भी जीरो परसेंट ब्रोकरेज और फ्लैट ट्वेंटी रुपीज पर ऑर्डर पर। तो देर मत कीजिए, डाउनलोड कीजिए 5paisa app. अब तो सबको पता है निवेश हुआ आसान और लाभदायक। Happy trading and investing. तमाम एशियाई बाजार आज लाल निशान में कामकाज करते हुए नजर आए। एसजीएक्स निफ्टी बता रहा था कि आज कमजोर खुलेंगे और बिल्कुल उसी तर्ज पे कमजोर ओपन भी हुए। आज एक सौ उनचास अंकों के गैप डाउन के साथ खुल गया निफ्टी। पंद्रह हजार सात सौ एक ये आज के दिन का ओपन है। थोड़ा सा नीचे गए पंद्रह हजार छह सौ सतासी के लेवल पे, लेकिन उसके बाद आ गई शानदार रिकवरी, पंद्रह हजार आठ सौ इकसठ तक पहुंच गए। स्ट्रॉन्ग रिकवरी थी। क्लोजिंग बेसिस पे देखेंगे तो निफ्टी पंद्रह हजार सात सौ निन्यानवे पर बंद हुआ है, इक्यावन अंक गिरकर। Nifty bank completely under perform करता हुआ नजर आ रहा है पिछले दो ट्रेडिंग सेशन से, और आज भी तीन सौ बहत्तर अंक निफ्टी बैंक में साफ हुए हैं। तैंतीस हजार दो सौ उनहत्तर की क्लोजिंग है। सेंसेक्स पे डेढ़ सौ अंकों की कमजोरी के साथ क्लोजिंग हुई है, लेकिन निचले स्तरों से जो रिकवरी हुई है उसमें निफ्टी आज एक सौ ग्यारह अंक सुधर कर बंद हुआ है। एडवांस डिक्लाइन निफ्टी के सोलह शेयर्स हरे निशान पे बंद हुए हैं, चौंतीस शेयर्स आज के सत्र में लाल निशान में बंद हुए हैं। आज एक शेयर के दम पे बाजार संभलता हुआ नजर आया, वो था reliance इंडस्ट्रीज। reliance इंडस्ट्रीज ने आज बाजार को संभाल लिया और खबर यहां पर यह कि reliance जियो ने आकाश अंबानी को चेयरमैन बनाया, मुकेश अंबानी ने reliance जियो के डायरेक्टर पद से इस्तीफा दे दिया, पंकज मोहन पवार reliance जियो के नए एमडी बन गए हैं। लेकिन इंपॉर्टेंट ये कि अगले हफ्ते ईशा अंबानी को reliance रिटेल की कमान भी मिल सकती है। तो ये एक बहुत बड़ी डेवलपमेंट जो है वो reliance में होती चली जा रही है। आज एनएसई पर शेयर लगभग दो परसेंट चढ़ा है, दो हज़ार पाँच सौ छिहत्तर के स्तर पर बंद हुआ है और आज निफ्टी को संभालने में reliance इंडस्ट्रीज का जो कंट्रीब्यूशन है वो इकतीस अंकों का था। बाकी कोई भी शेयर इतना स्ट्रॉन्ग कंट्रीब्यूशन नहीं कर रहा था reliance की बढ़त में। तो एक स्टॉक के बलबूते आज निफ्टी संभलने की कोशिश कर रहा था। ऊपर से ब्रोकिंग हाउसेस की रिपोर्ट्स देखिए आप। बर्नस्टीन की आज एक रिपोर्ट आई है जिसमें reliance इंडस्ट्रीज पे उन्होंने आउट परफॉर्म रेटिंग दी है और टारगेट दो हज़ार आठ सौ तीस से बढ़ाकर तीन हज़ार तीन सौ साठ कर दिया है। उनका यह कहना है कि हो सकता है कि इस फिस्कल में reliance इंडस्ट्रीज एक सौ चौवन रुपए का ईपीएस पोस्ट करे और स्ट्रॉन्ग ग्रोथ कमेंट्री की गई है, यानी कि नतीजे बेहतर रहने की उम्मीद है। जेपी मॉर्गन पहले ही ओवरवेट रेटिंग लेकर चल रहा है reliance इंडस्ट्रीज पे। टारगेट उन्होंने भी रिवाइज कर रखे हैं अपसाइड पे, दो हज़ार पाँच सौ पचहत्तर का टारगेट बढ़ाकर उन्होंने तीन हज़ार एक सौ सत्तर कर दिया था।
अब क्यों चढ़ रहा है reliance इंडस्ट्रीज, ये जानना भी जरूरी है। देखिए, सक्सेशन प्लान को लेकर reliance इंडस्ट्रीज में जो अब क्लैरिटी आती चली जा रही है, उसका एक बहुत बड़ा असर जो है स्टॉक प्राइस पे पड़ रहा है। उत्तराधिकारी को लेकर स्पष्टता, ये पहला पॉइंट है। युवा पीढ़ी को reliance की जो कमान देने का फैसला मुकेश अंबानी ने कर लिया है, ये कहीं ना कहीं पॉजिटिव समझा जा रहा है। होगा ये कि शेयरधारकों को ग्रुप में अब वैल्यू अनलॉकिंग की संभावना दिखने लग गई है। हो सकता है कि इनका जो टेलीकॉम, रिटेल, ये जो सेगमेंट्स हैं, ये अलग कंपनियां बनती हुई नजर आएं। तो एक वो भी एक बहुत बड़ा पॉइंट जो है वो reliance इंडस्ट्री से आप जुड़ गया है और इसके चलते भी देख रहे हैं कि शेयर में अच्छी तेजी बन गई है। मौजूदा तिमाही के जो नतीजे होंगे reliance इंडस्ट्रीज के, अलग-अलग ब्रोकिंग हाउसेस कह रहे हैं कि बहुत ही शानदार नतीजे पेश कर सकती है reliance इंडस्ट्रीज, क्योंकि सिंगापुर जीआरएम्स में ही तगड़ा उछाल देखने को मिला था इस तिमाही में, रिकॉर्ड स्तरों पर पहुंच गए थे और उसका असर reliance इंडस्ट्रीज के नतीजों पर, रिफाइनिंग मार्जिन पर डेफिनेटली देखने को मिलेगा। और वैसे भी इस समय ग्लोबली तेल गैस शेयर्स में अच्छी खरीदारी होती चली जा रही है और आज लीडरशिप संभाला हुआ था reliance इंडस्ट्रीज। निफ्टी के गेनर्स आज सबसे ज्यादा तेज जो चला वो था ओएनजीसी। ये पिछले दो ट्रेडिंग सेशन से बहुत एक्टिव है, लेकिन आज लगभग तीन परसेंट और चढ़ गया। एनटीपीसी दो परसेंट उछाल के साथ हुआ है बंद। reliance इंडस्ट्रीज दो परसेंट चढ़ता हुआ नजर आया। सन फार्मा, कोल इंडिया जैसे stocks यहां पर हरियाली देखने को मिली। लेकिन जो गिरा और क्वांटम गिरने का बहुत स्ट्रॉन्ग था वो था एचडीएफसी लाइफ। साढ़े चार परसेंट से ज्यादा की गिरावट इस स्टॉक में। एचयूएल साढ़े तीन परसेंट लुढ़का है। अपोलो हॉस्पिटल लगभग साढ़े तीन परसेंट लुढ़का। एक्सिस बैंक, टाटा कंज्यूमर जैसे स्टॉक संभल नहीं पा रहे थे, ढाई परसेंट से पौने तीन परसेंट की गिरावट यहां पर। सेक्टर स्पेसिफिक पहले पायदान पे तो आपको दिखेगा oil एंड गैस और एनर्जी स्पेस ही। Oil एंड गैस स्पेस में oil India, ओएनजीसी पिछले दो तीन ट्रेडिंग सेशन से तो कमाल ही हो रहा है इन stocks में। क्रूड की चाल जैसे ही लोअर लेवल से तेजी के रूप में बदली है, उसका असर oil India और ओएनजीसी पे भी पड़ा है। Oil India आज साढ़े चार परसेंट उछला है, ओएनजीसी तीन परसेंट उछला है। reliance इंडस्ट्रीज तो वैसे ही सबसे स्ट्रांगली कंट्रीब्यूट कर रहा था आज रिकवरी में, दो परसेंट तेज यहां पर हो गया स्टॉक। गेल, आईओसी, जीएसपीएल जैसे stocks में आज एक्शन स्ट्रांग देखने को मिला। एनर्जी stocks जिसमें आज नंबर आया अदानी ट्रांसमिशन का, ये स्टॉक लगभग साढ़े आठ परसेंट उछला। इसके अलावा ओएनजीसी, reliance और गेल तो हैं ही, साथ साथ एक स्टॉक और है एनटीपीसी जिसमें दो परसेंट के रिटर्न बनते हुए नजर आए। सीमेंट सरप्राइज मूव था, लेकिन आज लोअर लेवल से पलटने की कोशिश कर रहे थे कई stocks, जिसमें इंडिया सीमेंट तीन परसेंट चढ़ा है, एसीसी, श्री सीमेंट, अल्ट्राटेक जैसे stocks आज हरे निशान पे बंद हुए हैं। जो गिरा उसमें एक तबका है एफएमसीजी। आज खपत से जुड़ी कंजम्पशन stocks जो थे वहां पर आज गिरावट ज्यादा देखने को मिल रही थी। एफएमसीजी में गोदरेज कंज्यूमर लगभग पौने चार परसेंट टूटा है, एचयूएल साढ़े तीन परसेंट गिरकर बंद हुआ है, मैकडॉवल, मैरिको, टाटा कंज्यूमर ढाई परसेंट से सवा तीन परसेंट का डेंट यहां पर, डाबर और यूबीएल जैसे stocks जो हैं यहां पर आज कमजोरी देखने को मिली। IT stocks का दिन आज खराब था, ग्लोबली ही गिरावट देखने को मिली IT stocks में। इनफैक्ट अमेरिका में तो बहुत ही हेवी क्वांटम के साथ प्रीवियस सेशन में बिकवाली हुई थी IT stocks में, तो आज इंडियन मार्केट्स में कैसे संभल जाते।
L N T Infotech साढ़े तीन परसेंट कमजोर हुआ, Mindtree L N T technology services ढाई परसेंट कमजोर हुए, Mphasis, Coforge, Wipro, HCL Tech, Infosys across the board बिकवाली। फाइनेंशियल्स, रुपए में लगातार गिरावट देखने को मिल रही है डॉलर के मुकाबले। ऑल टाइम लो लेवल पे रुपया पहुँचा है डॉलर के मुकाबले, उसका असर झेल रहे हैं फाइनेंशियल stocks. यहाँ पर बिकवाली अब बढ़ती चली जा रही है, पिछले दो ट्रेडिंग सेशन से डेटा है कमजोर। फाइनेंशियल सर्विसेज में आज HDFC life, Axis bank, Shriram transport finance जैसी कंपनियाँ ढाई परसेंट से साढ़े चार परसेंट लुढ़क गई। Bajaj Finserv, Muthoot finance, Bajaj finance जैसे जो stocks हैं यहाँ पर भी कमजोरी देखने को मिली। बैंकिंग, चाहे वो प्राइवेट सेक्टर बैंक हो या फिर पीएसयू बैंक्स, दोनों में ही बिकवाली थी। निफ्टी बैंक के ही कंपोनेंट्स देखिए आप, AU bank, Bandhan bank, Axis bank जैसे stocks तीन परसेंट से साढ़े चार परसेंट हल्के हो गए। IDFC first bank, SBI, ICICI bank जैसे stocks में भी आज गिरावट देखने को मिली। और जो पीएसयू बैंक्स हैं वहाँ पर Indian bank, bank of Maharashtra, bank of India, union bank और स्टेट बैंक ऑफ India में भी आज कमजोरी ही देखने को मिली। एफएनओ गेनर्स में आज एक सरप्राइज एलिमेंट था, वो था बॉश। जोरदार तेजी के बीच में बंद हुआ, छह परसेंट की चढ़ाई चढ़ गया। एबॉट साढ़े चार परसेंट उछला है। Trent, ONGC, India cement जैसे stocks में आज हरियाली देखने को मिली है, लेकिन जो गिरा है वो है आरबीएल बैंक। वैसे ही इस सीरीज में कंप्लीटली अंडर परफॉर्म कर गया है और आज साढ़े पांच परसेंट के आसपास का गोता लगा गया। एस्कॉर्ट्स कुबोटा लगभग पांच परसेंट टूटा है। मैक्स फाइनेंशियल साढ़े चार परसेंट नीचे बंद हुआ है। India Bulls housing finance, HDFC life जैसे stocks थे कमजोर। तो आप देख सकते हैं फाइनेंशियल्स बहुत कमजोर हैं इस समय मार्केट्स में, बेट नहीं लग रही है। mid cap gainers में Reliance industrial infra, large cap stock में reliance इंडस्ट्रीज का दिन आया और mid cap में reliance इंडस्ट्रियल इंफ्रा चढ़ गया, तेरह परसेंट से ज्यादा की चढ़ाई। टेस्टी बाइट तेरह परसेंट ऊपर बंद हुआ है। एक्रिसिल लगभग ग्यारह परसेंट चढ़ा है। हिम्मत सिंह का सीड ग्यारह परसेंट ऊपर बंद हुआ। आवास फाइनेंशियल्स और ईआईडी पैरी जैसी जो कंपनियाँ हैं इनके स्टॉक साढ़े छह परसेंट से साढ़े सात परसेंट मजबूत होते हुए नजर आए। mid cap losers में आज एमटीएआर टेक साढ़े सात परसेंट टूटा है। रूट मोबाइल साढ़े छह परसेंट कमजोर हुआ है। बायबैक तो कंपनी ने अनाउंस कर दिया सत्रह सौ रुपए प्रति शेयर के भाव पे, एक सौ बीस करोड़ रुपए का बायबैक है, लेकिन टेंडर ऑफर रूट के जरिए नहीं है, ये ओपन मार्केट रूट के जरिए है, तो उसका असर आज स्टॉक पे नेगेटिव पड़ गया, साढ़े छह परसेंट टूट गया। Green Lam industries, Johnson control, Hitachi, ये स्टॉक जो हैं पौने पांच परसेंट कमजोर हुए हैं। जेटीके, ईटी और साथ ही साथ महिंद्रा सीआईई साढ़े चार परसेंट कमजोर होते हुए नजर आए। बावन हफ्ते की ऊंचाइयाँ भी कुछ stocks छू गए, जिसमें ब्लू डार्ट अच्छा डेटा बन रहा है, इसमें तीन परसेंट ये तेज हुआ। जमुना ऑटो लगभग तीन परसेंट चढ़ा है। फीनिक्स मिल्स लगातार पिछले कुछ सेशन में बहुत एक्टिव है और एक साल की ऊंचाई पे है, और टीवीएस मोटर तो कर रहा है कमाल, आज भी डेढ़ परसेंट उछला है। अब आगे क्या होगा, देखिए हम जो बहुत क्लोजली ट्रैक कर रहे हैं वो यूएस मार्केट्स में इकोनॉमिक नंबर्स ही हैं, जिसमें क्वार्टर वन जीडीपी के फिगर्स बड़ा असर डालेंगे। तो अमेरिकन मार्केट्स तो क्लोजली ट्रैक हो ही रहे हैं। कल के बहुत भारी भरकम बिकवाली के बाद देखते हैं कि आज अमेरिकन मार्केट्स का बिहेवियर कैसा होता है, वही हमारी मार्केट्स पर भी असर डालेंगे। ऊपर से कल ओपेक प्लस देशों की बैठक होनी है और क्रूड सप्लाई को लेकर जो भी फैसला होगा वो वर्ल्ड मार्केट्स पे असर डालेगा, कच्चे तेल के बाजार पर असर डालेगा।
कल हमारे बाजारों में जून वायदा सीरीज की एक्सपायरी है, तो उम्मीद ये है कि अभी तक तो एक दायरे में फंसे हुए हैं और ये दायरा है 240 अंकों का इस हफ्ते का। जो लो लगा है इस हफ्ते निफ्टी ने वो है पंद्रह हज़ार छह सौ सत्तासी और जो हाई लगा है वो है पंद्रह हज़ार नौ सौ सत्ताईस, यानी 240 पॉइंट बैठते हैं और इसके करीब बीचों बीच अभी कर रहे हैं कामकाज। तो इनडिसीजन तो है, कोई बहुत बड़े मूव की अभी तक तो एक्सपेक्टेशन है नहीं, लेकिन एक्सपायरी वाले दिन भी बहुत ज़्यादा वोलेटिलिटी हमने हाल फिलहाल में देखी है तो हो जाती है। तो अभी ऑप्शंस राइटर जो बेचने वाले, जो पोजीशंस बेच कर चलते हैं, उनके लिए भी कहीं ना कहीं कल बहुत ज़्यादा वोलेटिलिटी से निपटना होगा उनको भी। देखते हैं बाजार किस करवट बैठता है, लेकिन अभी भी मैं यही कहूँगा कि बाजार अभी थोड़ा एक दायरे में फंसा हुआ है। पंद्रह हज़ार नौ सौ सत्ताईस, पंद्रह हज़ार नौ सौ तीस ऊपर और नीचे हम पंद्रह हज़ार सात सौ के लेवल को बहुत ज़्यादा रिस्पेक्ट दे रहे हैं। देखते हैं किस साइड ब्रेकआउट आता है, लेकिन फिलहाल एक्सपायरी के चलते हो सकता है कि एक रेंज बाउंड मूवमेंट देखने को मिले।